अग्रा नैशनल हाइवे के आमोली टोल प्लाजा पर भरतपूर के बहुत चर्चित भाजपा निता कृपाल जगीना हत्यकान्ड के मुख्या आरोपिक ग्यांग्स्टर कुल्दीप जगीना की गत्थ 12 जुलाई को प्लानिंग के तहट हत्यार बंद बदमाशों ने गोली मार कर हद्या कर दी घटना के वक्त कुल्दीप और उसके साथ ही विजयपाल को पॉलिस जैपूर सेंट्रल जेल से रोडवेज बस में कोट में पेश्वी के लिगे भरत पूर ला रही थी घटना में विजयपाल भी गोली लगने से घायल हो गया था घटना के बाद बयाना सरकिल पॉलिस ने ततपरता से कारणवाही करते हुए सोपास गाउ से मुटभिड में चार बतमाशों को गरफतार कर लिया था मुटभिड में दो बतमाश पैर में गोली लगने से घायल हो गय थे इनके खलाब रुदावल थाना पॉलिस में पॉलिस टीम पर फैरिंग करने का मामला दर्ज हुआ था जिस मामले की जाच बयाना सच्चो की हरी नराड मिड़ा कर रहे थे डिपटी एसपी दिनेश यादो ने बताया कि मुर्भिड के दोरान पैर में गोली लगने से घायल हुए बतमाश उद्योग नगर्थाना शेत्र के गाउं जान निवासी बिश्नो उर्प वोना जाट और सेवर्थाना इलाकी के गाउं मालिपूरा निवासी बबलु गोर्जर को श्रनिवार को कोट में पेश किया गया जहां से उन्हें 17 जुलाई तक रिमांट पर सवापा गया है जबकि उनके दोनों साथी सौरप जाट और धर्मराज पहले से ही 17 जुलाई तक के रिमांट पर चल रहे हैं इसने बतमाशों के कबजे सचार आवैद लोटेट करते मेर्ची पाउडर मुबाइल और कार जबत की है